Hello everyone, you all are watching IAS PCS Simplified. और BPSC की जो सिक्सटी नाइन्थ या फिर सिक्सटी एट की मेंस मेंस आने वाली है ना, उसकी लगभग हम लोग ये कंसिडर करके चलते हैं कि सिक्सटी एट में हमारे पास सिक्सटी डेज रिमेनिंग है। ठीक है, अभी साठ दिन में मैं सोच रहा हूँ कि साठ दिन को ऐसे फिक्स किया जाए कि साठ दिन में इवन दो आप सिक्सटी नाइन का एग्जाम दे रहे हो या आप सिक्स सेवेंटी के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, सिक्सटी डेज में आप एक बार BPSC के मेंस के सिलेबस को गो थ्रू कर लो। उसको गो थ्रू कैसे करना है वो मैं आपको बताऊंगा, बट आपको अगर आप इंटरेस्टेड हो you can follow this, क्योंकि सिक्सटी डेज तो देना पड़ेगा मिनिमम आपको एटलीस्ट BPSC के GS paper one, GS paper two को कवर करने के लिए। ऐसे पेपर आप साथ लेके चल सकते हो डेली का। ऐसे आपके इमेजिनेशन पे भी बेस्ड होता है, आपके कंटेनमेंट पे भी बेस्ड होता है, तो ऐसे पेपर को आप साइड में लेके चल सकते हो। लेकिन GS one, GS two completely आपके फैक्ट्स एंड फिगर्स पे एज वेल एज आपके कितनी बार आपका रिवीजन है उस पर उस पर डिपेंड करता है। तो BPSC जो मेंस अभी आप समझ सकते हो, जैसे बारह मई दो हज़ार तेईस को एक प्रोबेबल डेट है सिक्सटी एट के मेंस का। अगर आप सिक्सटी एट की मेंस नहीं भी दे रहे हो तो आपके लिए सितंबर में है बीपीएससी सिक्सटी नाइन्थ। तो आपको ये समझना है कि जब बीपीएससी सिक्सटी नाइन सेवन सितंबर में है तो आपको अभी से Prelims पे फोकस नहीं करना है। ऑलरेडी हम लोगों ने सिक्सटी एट के लिए बीपीएससी Prelims का twenty five to thirty days का एक एक वो चला था, शेड्यूल चला था, तो वो हम लोग लास्ट टाइम में फिर से प्री फोकस कर सकते हैं। बट अगर एक बार हमारा मेंस का सिलेबस हमारे ग्रिप में होगा तो हम काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे, हमें किसी भी रश में जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इवन दो आप सिक्सटी एट की मेंस नहीं लिख रहे हो, आप इसको कैरी आउट कर सकते हो फॉर सिक्सटी डेज। अभी आपके पास बहुत ज़्यादा समय है, you don't need to give all the time remaining time for prelims exam. तो दोनों, या तो आप सिक्सटी नाइन दे रहे हो या फिर आप सिक्सटी एट की मेंस लिखने वाले हो या फिर आप या फिर आप बीपीएससी सेवेंटी देने वाले हो, आपको ये शेड्यूल फॉलो करना चाहिए। मैं आपको डेली इंटीग्रेटेड वे में टॉपिक्स दूंगा मेंस के लिए, आप उसको पूरा करोगे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। पहले हम लोग बात कर लेते हैं जीएस वन के बारे में। जो जीएस पेपर वन होगा उसमें जो कंसीडर्ड टॉपिक्स हैं वो आपको है हिस्ट्री, आर्ट एंड कल्चर, फिर करंट अफेयर में नेशनल प्लस इंटरनेशनल, फिर आपको डाटा इंटरप्रिटेशन। कौन कौन सा टॉपिक है, एक चीज़ मैं आपको सजेस्ट करूंगा, आप अगर इस शेड्यूल को फॉलो करने जा रहे हो तो आप एक काम करना, BPSC की सिलेबस को निकाल लेना। अगर आप इंग्लिश मीडियम से बिलोंग करते हो तो आप जाके पीडीएफ के नीचे जाके स्क्रॉल करके जाओगे तो नीचे में इंग्लिश का पोर्शन दिया रहता है, उसको आप पीडीएफ को प्रिंट करवा लो। आपके पास एक सिलेबस का पोर्शन होना चाहिए ताकि आप कंफर्टेबली उससे बार बार देख करके एक एक्वेंटेंसी आपकी बढ़ जाए।
तो जीएस पेपर वन में हम लोग देखेंगे तो ये हो गया हमारा जीएस पेपर वन, ठीक है, जिसमें हमें कंसिडर करना है हिस्ट्री को, फिर आर्ट एंड कल्चर पे फोकस करेंगे, उसके बाद करंट अफेयर सेगमेंट में नेशनल प्लस इंटरनेशनल न्यूज़ को कंसिडर करना है, फिर डाटा इंटरप्रिटेशन वाले पार्ट को। मैं आपको बताऊंगा कहाँ से कब और कैसे पढ़ना है। आपको बस मेरे शेड्यूल को फॉलो करना है। Sixty days intensive BPSC mains course, even if you are appearing for sixty eighth, आप सिक्सटी एट्थ के लिए अपेयर करने जा रहे हो या फिर आपको सिक्सटी नाइन्थ की Prelims देनी है, Prelims देनी है, लेकिन अभी अभी से ही Prelims की नहीं पढ़नी है, ठीक है। आप धीरे धीरे करके एनसीईआरटी पढ़ सकते हो, लेकिन आपको मेंस का इंटीग्रेटेड अप्रोच रखना है, रखना ही होगा अगर आपको एग्जाम निकालना है तो, ठीक है। तो जीएस वन हो गया। अब जीएस टू को कुछ थोड़ा सा फोकस कर लेते हैं जीएस टू वाले पोर्शन पे। तो जीएस टू पोर्शन पे अगर आप देखोगे तो आपके पास है polity, geography, basic basically in context with Bihar, Bihar orientation रहता है जियोग्राफी इन जीएस पेपर टू में। फिर उसके बाद इकोनॉमिक्स की बात कर लेंगे, इकोनॉमी की, उसके बाद साइंस एंड टेक की बात करेंगे। तो ये हो गया हमारा जीएस टू का। क्या क्या हो गया एक बार देख लेते हैं। Polity, physiography, then Bihar geography with Bihar orientation, economy you can also say with Bihar orientation, ठीक है। उसके बाद साइंस एंड टेक के पोर्शन में कंसिडर करना होगा। तो ये हो गया हमारा G S one G S two. अभी हम ऐसे पोर्शन की बात नहीं कर रहे हैं। ऐसे के लिए आप एक तो आप बहुत सारे लेक्चर्स अवेलेबल हैं, उसको फॉलो कर सकते हो। लेक्चर्स कहाँ अवेलेबल हैं? टेलीग्राम पे अवेलेबल है। अगर आपको नहीं मिल रहा है तो आप एक काम करो, मेरे चैनल पे आ जाओ, आपको IAS PCS Simplified पे मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा, आप उसको डाउनलोड कर लेना, फिर मैं उसको डिलीट कर दूंगा, ठीक है। चलिए उसके बाद अब हम लोग धीरे धीरे बेसिक अप्रोच करेंगे। जीएस वन की बात कर लेते हैं थोड़ा सा। तो जीएस वन में हम लोग, अगर हम लोग हिस्ट्री पोर्शन की बात करते हैं, पहले जीएस वन में कंसिडर करते हैं हम लोग आर्ट एंड कल्चर वाले पोर्शन को। मैं बोलते चल रहा हूँ और उसके बाद मैं आपको इसकी पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगा मेरे टेलीग्राम चैनल पे, IAS PCS Simplified पे, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम लोग आर्ट एंड कल्चर की बात करें, देखिए अभी मैं जो भी आपको बात बोलूँगा ना, उसमें आपको ये बता देता हूँ कि मैं जो भी पोर्शंस को रखूँगा मेंस के अप्रोच से, वो क्वेश्चन कैसे प्रीवियस में आए हैं उसके उसके अकॉर्डिंग पे होगा, ठीक है। तो अगर हम लोग आर्ट एंड कल्चर की बात करें तो सबसे पहले हम हम लोग पाला आर्ट को फोकस करेंगे, पाला आर्ट को। फिर हम लोग मूव करेंगे पटना कलाम पेंटिंग पे, पटना कलाम पेंटिंग पे। इसी तरीके से हम लोग मौर्यन आर्ट पे चलेंगे, फिर लास्ट में कुछ समय बचता है तो हम लोग मधुबनी पेंटिंग पे जाएंगे। आपको मैं बता दूं, पाला आर्ट जो है वो अब तक 3 बार पूछा है, 65वीं में, 47वीं में और 43वीं में, सिक्सटी फिफ्थ बीपीएससी में, फोर्टी सेवन बीपीएससी में एंड फोर्टी थर्ड बीपीएससी में। अगर हम लोग बात कर ले पटना कलाम की, तो ये तो रिकॉर्ड तोड़ दिया है सिक्सटी सिक्स में, सिक्सटी थर्ड में, फिफ्टी सिक्स से फिफ्टी नाइन जो एग्जाम हुआ था बीपीएससी का उसमें, फिर फोर्टी एट से फिफ्टी टू हुआ था, लगातार पूछते ही आया है। मौर्यन आर्ट की बात कर ले तो ये भी 5 बार पूछा गया है, सिक्सटी फोर्थ में, सिक्सटी से सिक्सटी टू में, तिरपनवीं से लेकर पचपनवीं में, सैंतालीसवीं एंड पैंतालीसवीं में। मधुबनी पेंटिंग ऐसे पूछती नहीं है बार बार, लेकिन फिर भी आप एक सेफ जोन में रहो, उसको कर लो, काफ़ी पॉपुलर है, उससे आप स्किप नहीं करो, ठीक है। फिर हम लोग बात करेंगे हिस्ट्री कुछ और सेगमेंट को, जैसे हम लोग ट्राइबल रिवोल्ट्स पे जाएंगे। ट्राइबल रिवोल्ट्स में संथाल 6 बार पूछ रखा है अभी तक, छियासठवीं, तिरसठवीं, आप देखो तो सिक्सटी सेवन मेंस में भी था। फिर बिरसा मूवमेंट में चले जाओ, वो 3 बार पूछ रखा है। ये दोनों बार बार ऑल्टरनेट करके पूछता है। लेकिन अगर देखा जाए तो हम लोगों ने ट्राइबल की अगर बात कर लेते हैं, तो अगर हम लोग ट्राइबल रिवोल्ट में बात करें तो अभी तक कौन कौन क्वेश्चन, तो संथाल, संथाल मैक्सिमम टाइम पूछा है लगभग, अगर आप कंसिडर करोगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को, संथाल 6 बार पूछा है। मैं आपको बता देता हूँ, छियासठवीं, तिरसठवीं से लेकर के लगातार तैंतालीसवीं तक पूछा गया है इसको। उसके बाद बिरसा, बिरसा मूवमेंट को लगभग 3 बार पूछा गया है, इंक्लूडिंग सिक्सटी सिक्स बीपीएससी में, ठीक है। तो ये दोनों आपको अपने प्रायोरिटी लिस्ट में रखना है। मैं आपको 60 डेज़ की कंप्लीट बीपीएससी मेंस की शेड्यूल डालते रहूँगा, आप उसको बस फॉलो करते चलना, आपका पूरा कोर्स हो जाएगा। इवन दो आप मेंस लिख रहे हो या नहीं लिख रहे हो, ये मैटर नहीं करता है सिक्सटी एट का, आपको एक बार सिलेबस को कंसोलिडेट करके रख लेना है अपने पास में, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं इसी तरीके से हिस्ट्री में एक और टॉपिक की बात कर लेते हैं, 1857 रिवोल्ट, जो बहुत बार पूछा है, और ये कितनी बार पूछा है ये भी हम आपको बता देते हैं। इसमें कुंवर सिंह का रोल, कुंवर सिंह का, कुंवर सिंह जी के रोल को लेकर के बहुत बार क्वेश्चन पूछा है, लगभग 2 बार, तो इसको आप 3 स्टार कर सकते हैं। फिर 1857 revolt and its impact in Bihar, ये 4 बार पूछा है, ठीक है। तो ये हो गया 1857 रिवोल्ट के बारे में। अब हम लोग एक चीज़ और कंसिडर कर लेते हैं, इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल। लेकिन हाँ, इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल पढ़ना है, क्वेश्चंस आते भी हैं, लेकिन with respect to Bihar, with respect to Bihar के टर्म में आएगा। जैसे चंपारण 5 बार पूछ चुका, पूछ चुका है अभी तक, विथ रिस्पेक्ट टू बिहार आएगा। चंपारण लगभग 5 बार पूछ रखा है। इसी तरीके से क्विट इंडिया मूवमेंट, ठीक है, इस जो 3 बार पूछ रखा है। फिर हम लोग वर्किंग क्लास, And working class plus जितने मूवमेंट्स थे वो लगभग एक बार पूछा है, तो आपको याद रखिएगा। Individual satyagraha in context with Bihar भी लगभग एक बार पूछा है। सीडीएम की बात कर लें, सीडीएम सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, तो यहाँ पर role of social class in Bihar. तो बेसिकली क्या होता है, जो नेशनल मूवमेंट है उसमें भी कॉन्टेक्स्ट बिहार को इन्वॉल्व करके पूछता है। सीडीएम भी role of social class of Bihar एक बार पूछा है। अब हम लोग बात कर लेते हैं हिस्ट्री के कुछ और सेगमेंट को। इसी तरीके से मैं सारे सेगमेंट को आपको बताऊंगा और डेली मैं टारगेटेड शेड्यूल भी दूंगा। आप, मैंने ऑलरेडी BPSC Prelims की एक, एक तीस दिन की शेड्यूल चलाई थी और वो काफ़ी इफेक्टिव रहा था, बहुत लोग उससे, बहुत लोग उससे प्रॉफिटेबल भी हुए थे, ठीक है ना। चलिए अब हम लोग बात कर लेते हैं कुछ फेमस पर्सनालिटीज़ की जो बिहार में पूछता है, फेमस पर्सनालिटीज़ की। तो आप देख लीजिए, इससे बीस से इक्कीस क्वेश्चन अभी तक पूछ रखा है पूरे बीपीएससी के हिस्ट्री में। बीस से इक्कीस क्वेश्चन आपको इससे देखने को मिल सकता है। और सबसे, सबसे टॉप मोस्ट पे हिट लिस्ट में है गांधी, गांधी जी, ठीक है ना, जिनसे लगभग पांच बार पूछ रखा है। फिर नेहरू, इनसे चार बार पूछा है। इनके बेसिकली आइडिया जो रहते हैं सेक्युलरिज्म के, इसे 66 में भी क्वेश्चन था। या फिर आप बात कर लीजिए कम्युनलिज्म का, या फिर foreign policy, foreign policy of Nehru, इस पे क्वेश्चंस बहुत पूछता है, आपको इस रिलेशन में पढ़ना पड़ेगा नेहरू जी को लेकर के, ठीक है। इसके बाद आप जब गांधी या नेहरू से निकल निकल जाइएगा, पढ़ लीजिएगा, तो फिर टैगोर को पढ़ेंगे। तो तीन पर्सनालिटी तो आपको एकदम याद रखना है, गांधी, नेहरू, नेहरू एंड टैगोर, ये तीनों होगा। टैगोर से अभी तक तीन क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो टैगोर करने के बाद फिर हम लोग बोस कर लेंगे, ठीक है ना। या फिर आप राजेंद्र प्रसाद को कर सकते हो, या फिर जेपी को करना है, या फिर नहीं करना ही करना है, ठीक है। फिर एक आप राम मनोहर लोहिया जी को कर सकते हो, ठीक है। अगर हम लोग किसान सभा की बात कर ले तो सारे लोग जानते होंगे स्वामी सहजानंद सरस्वती, तो इन इनसे दो बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है। किस कॉन्टेक्स्ट में, तो किसान सभा के कॉन्टेक्स्ट में, ठीक है। अगर हम लोग नेशनलिज्म इन इंडिया की बात कर लें तो वेस्टर्न एजुकेशन से क्वेश्चन सात से आठ बार पूछा जा चुका है। किससे, तो वेस्टर्न एजुकेशन से क्वेश्चन लगभग सात से आठ बार पूछा जा चुका है। क्लियर है, आपको ये बात ध्यान रखना है। और हमेशा अल्टरनेट ईयर में पूछा है ये, तो आप इसको भूल नहीं सकते हो। और साथ साथ में टेक्निकल एजुकेशन का इंपॉर्टेंस भी पूछा है, western education and impact of technical education, ये भी ध्यान रखना है। तो ये हो गया हमारा history and art and culture का पार्ट। तो आपको क्या क्या पढ़ना है, कैसे कैसे पढ़ना है, मैं डेली शेड्यूल बना दूंगा कंप्लीट सिक्सटी डेज़ की। अगर आप सच में जुड़ोगे तो मैं आपको डेली प्रोवाइड कर दूंगा। मेरी ऑलरेडी एक शेड्यूल चल रही है बीपी, किसी भी स्टेट पीसीएस या फिर आप यूपीएससी को प्रिपेयर कर रहे हो, तो उसमें मैं बेसिकली स्पेक्ट्रम और फिर मृणाल सर की हैंडआउट जो इकोनॉमी की चल रही है वो, उसके बाद बाकी सारे सब्जेक्ट की टेक्स्ट बुक और स्टैंडर्ड टेक्स्ट बुक को कंसिडर किया हुआ हूँ। लेकिन ये जो चलेगा हमारा शेड्यूल, ये मैं उसमें ही डाल दूंगा। लेकिन आपको ये बात ध्यान रखना होगा कि इंटीग्रेटेड होगा, यहाँ बीपीएससी पे पूरा फोकस होगा हमारा।
अब इसी तरीके से हम लोग अगर सेक्शन थ्री की बात कर ले, जहाँ पे करंट हम लोग करेंगे, ठीक है, करंट में हम लोग नेशनल प्लस इंटरनेशनल की बात कर लेंगे, तो ये बेसिकली क्या होता है ना, ये आईआर बेस्ड काफ़ी पूछता है, इंटरनेशनल रिलेशन बेस्ड, ठीक है, जिस टेस्ट में रिपोर्ट्स पे काफ़ी फोकस रहता है उनका। रिपोर्ट्स कहने का मतलब वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट, ये पैंसठवीं में से एक क्वेश्चन पूछा था। फिर हम लोग बात कर ले तो press freedom press freedom index की, ठीक है, इंडेक्स रिपोर्ट की बात कर लेंगे। फिर हंगर जो काफ़ी न्यूज़ में रहता है उस पर आपको काफ़ी फोकस करना पड़ेगा, जैसे इस ये रिपोर्ट किसके द्वारा निकाला गया, फिर इंडिया किस पोजीशन पे है, इंडिया की सिचुएशन इतनी ख़राब क्यों है, क्या क्या मेजर स्टेप्स ले सकते हैं हम लोग इसको ठीक करने में, इंप्रूव करने में, ठीक है, तो ये सब चीज़ें हुई। फिर सस्टेनेबल डेवलपमेंट रिपोर्ट, उस पर भी क्वेश्चन पूछ सकता है। अब देखिए पूछा है जो जिस जैसा बीपीएससी का ओरिएंटेशन रहता है मेंस में, उसके अकॉर्डिंग मैं आपको बता रहा हूँ, आपको इस बात का ध्यान रखना है। फिर हम लोग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, जो बीपीएससी में हमेशा पूछता है, इसको आप स्किप नहीं कर सकते हो। तो इसमें कौन कौन सा ऑर्गेनाइजेशन की बात कर लेंगे हम लोग, तो एक हो जाएगा आपको ब्रिक्स, ये छियासठवीं में से क्वेश्चन पूछा था। फिर हम लोग बात कर लेंगे वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की, फिर हम लोग बात कर लेंगे बिम्स्टेक। ये सारे क्वेश्चंस ऑलरेडी पूछे जा चुके हैं, ऐसा नहीं है कि मैं खुद अपने मन से दे रहा हूँ, इससे क्वेश्चन रहते हैं या फिर प्रोबेबिलिटी काफ़ी हाई रहती है कि पूछा जाएगा। फिर यूएनओ से, फिर ब्रिक्स, फिर यूरोपियन यूनियन, फिर यूएन, क्वाड काफ़ी न्यूज़ में है, ऑकस, फिर जी ट्वेंटी, जी ट्वेंटी तो अभी इस बार के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इंडिया इसको होस्ट कर रहा है। फिर जी सेवन, फिर एक नया आया है आई टू you to, ठीक है। इसी तरीके से डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज के साथ रिलेशन एक बार हम लोग फिर से देख लेते हैं। इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन में BRICS, W T O, BIMSTEC, UNO, European Union, UN, Quad, AUKUS, G twenty, G seven and I two U two. अब इसी तरीके से कुछ कंट्रीज के बीच का रिलेशनशिप भी देखेंगे हम लोग, जैसे India Israel, India Sri Lanka, India Russia, India Russia in context with Ukraine. तो आप समझ रहे हो किस तरीके के क्वेश्चन फ्रेम किया जा सकता है। इसी तरीके से हम लोग को यूएनएससी देखना चाहिए, फिर नैम नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट वाला, फिर कॉप 26 के बारे में जानना चाहिए। ये सब क्वेश्चंस आपको बीपीएससी मेंस में ऑलरेडी पूछा जा चुका है, ठीक है। तो ये था हमारा इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस को लेके बीपीएससी मेंस के सिलेबस में जो पोर्शन आता है वो। तो ये चल रहा है हमारा जीएस सेक्शन वन में जो इंटरनेशनल रिलेशंस का पार्ट था। इसी तरीके से आप India India and European Union वाले क्वेश्चन को हम लोग करेंगे। देखिए अभी मैं आपको ओवरव्यू दे रहा हूँ, जस्ट ऊपर ऊपर से बता दे रहा हूँ। मेरी डेली शेड्यूल शुरू होने वाली है, एक से दो दिन में स्टार्ट करेंगे और उसमें मैं टॉपिक बाय टॉपिक बताऊंगा और सोर्स बताऊंगा कहाँ से करना है आपको, ठीक है ना। तो आपको इधर उधर भागने की जरूरत नहीं पड़ेगी, एक एक टॉपिक को डालूंगा, हार्डली तीन से चार टॉपिक को पर डे करेंगे, ठीक है। ऑलरेडी मेरी एक शेड्यूल चल रही है, अगर आपको एनसीईआरटी स्पेक्ट्रम, लक्ष्मीकांत, मृणाल सर के हैंडआउट और science and tech and international relation को फॉलो करना है कोर से, तो आप उसको फॉलो करके साथ में चल सकते हो। साथ में हम लोग बीपीएससी के कुछ कुछ टॉपिक्स को भी डालते चलेंगे, ठीक है। अब देखिए इसी तरीके से कुछ रिसेंट क्राइसिस पे भी ध्यान रहना चाहिए हमारा, जैसे कोविड नाइन्टीन, हालांकि ये उल्टा ये ओल्ड हो गया, ठीक है, लेकिन इससे क्वेश्चंस पूछता है। साइंस एंड टेक में वैक्सीन्स को ऐड करके पूछ देगा, ठीक है। अब हम लोग देखिए एक ऑस्ट्रेलियन बुश फायर था, इंपॉर्टेंट था, रोहिंग्या क्राइसिस हो गया, फिर जैसे अभी पाक क्राइसिस हुआ या Sri Lankan crisis, Sri Lankan economy crisis में इंडिया कैसे काम किया, कैसे कैसे वो क्राइसिस से डिपेंड हुआ, ये सब जानना है। जैसे एनआरसी, सीए डिस्प्यूट्स था, डिमोनेटाइजेशन का कुछ इश्यूज था, ठीक है। हालांकि ये सब ओल्ड टॉपिक्स हो गए, जो रिसेंट टॉपिक्स होगा उस पर फोकस करेंगे। जैसे रशिया यूक्रेन हो गया, ठीक है, रशिया यूक्रेन के की वजह से कैसे इंडिया को बेनिफिट हो रहा है, कैसे इंडिया लॉस में है, कैसे इंडिया को ऑयल सस्ते दाम पे मिल रहा है, कैसे रशिया टॉप एक्सपोर्टर हो गया है इंडिया के लिए, ठीक है। अब देखिए इसके बाद जीएस वन में ही एक सेगमेंट होता है स्टैटिस्टिक। इसमें चार क्वेश्चन पूछा जाता है, चार क्वेश्चन रहता है जिसमें से दो सॉल्व करना रहता है, ठीक है। लाइन ग्राफ पूछा जाता है, पाई ग्राफ, इसी तरीके से bar graph and pie plus bar graph combine करके भी पूछते हैं। देखिए मेरा कोई इंटेंशन नहीं है कि मैं आपको पूरी की पूरी सिलेबस बताऊं कि क्या पूछता है क्या नहीं पूछता। मैं आपको ये बता रहा हूं कि हमारा शेड्यूल स्टार्ट होने वाला है। शेड्यूल में डे वन से कंप्लीट टॉपिक मैं आपको दूंगा, ठीक है। आप मेरे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ जाइएगा, उस पर आपको कंप्लीट फ्रेमवर्क मिलेगा कैसे कैसे आपको डेली शेड्यूल में इंट्रोड्यूस करना है। इवन दो आप सिक्सटी एट की मेंस नहीं लिख रहे हो तो भी आप ज्वाइन कर सकते हो, सिक्सटी एट का मेंस लिख रहे हो तो भी आप इसको फॉलो कर सकते हो, आपको डेफिनेटली बेनिफिट होगा। मैं सोर्स भी बताऊंगा कहाँ से क्या यूज़ करना है, एंड साथ साथ में हम लोग टॉपिक को धीरे धीरे करके तोड़ते चलेंगे। उसके बाद हम लोग धीरे धीरे करके पचास से चालीस दिन में हमारा टॉपिक बहुत अच्छे से हमारे ग्रिप में आ जाएगा, ठीक है। तो इसी तरीके से हम लोग जी एस वन तो देख लिए, इसी तरीके से जी एस टू में जाएंगे। जी एस टू में जो जियोग्राफी इकॉनमी का पोर्शन है, फिर पॉलिटी का पोर्शन है, उसमें देखेंगे। जैसे मैं आपको कुछ बता देता हूँ, जैसे मान लीजिए इकोनॉमी का पोर्शन हो गया, पॉलिटी का पोर्शन हो गया, polity in context of Bihar हम लोग देख लेंगे। जैसे फंडामेंटल और फंडामेंटल ड्यूटी से अभी तक चार क्वेश्चन बीपीएससी मेंस में पूछा है। उसी तरीके से देख लेते हैं डीपीएसपी से अभी तक दो क्वेश्चन लगभग पूछा है, प्रियम्बल से तीन, इलेक्शन एंड इलेक्शन कमिश्नर से सात, Indian politics and political party से अभी तक आठ क्वेश्चन पूछा गया है, caste, class, regionalism, communalism affecting elections, इससे छः क्वेश्चन पूछा गया है अभी तक। वोट बैंक पॉलिटिक्स से भी क्वेश्चन पूछा गया है, प्रेसिडेंट से दो क्वेश्चन पूछा गया है, गवर्नर से चार, जैसे सिक्सटी सिक्स में प्रेसिडेंट से एक पूछा गया था ना कि कैसे प्रेसिडेंट जो है वो पपेट की तरह बिहेव करते हैं, जिस क्वेश्चन पे कंट्रोवर्सी भी हुआ था, आपको याद होना चाहिए। उसी तरीके से फेडरल स्ट्रक्चर से अभी तक चार क्वेश्चन पूछा है, सेंटर स्टेट रिलेशनशिप आप कह सकते हो। पंचायती राज सिस्टम से जिसमें तिहत्तरवां अमेंडमेंट एक्ट से तीन क्वेश्चन अभी तक पूछा जा चुका है बीपीएससी मेंस में। इसी तरीके से पार्लियामेंट स्टेट लेजिस्लेचर की बात करें तो दो question, judiciary activism and review से चार क्वेश्चन, Uneven development of Indian state with respect to Bihar, Bihar, ठीक है। इसी तरीके से ई गवर्नेंस, हिंदुत्व, प्रेशर ग्रुप्स कैसे कैसे बिहार में बिल्डअप है और कैसे कैसे इशूज क्रिएट करता है। तो देखिए, इस जितने टॉपिक्स मैं बताया हूँ ना, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को एनालिसिस करके पता चला है कि इतने सारे क्वेश्चंस पूछा गया अभी तक, तो हम लोग उसको ही फोकस करके हम लोग अपने डेली शेड्यूल में इनकलकेट करेंगे और उसी तरीके से बढ़ेंगे, ठीक है। इसी तरीके से इकोनॉमी अगर हम लोग बात कर ले, इकोनॉमी ज्योग्राफी बेस्ड अगर क्वेश्चन पूछेगा तो बेसिक इकोनॉमिक प्लानिंग पूछेगा, economy survey, budget and economic development से क्वेश्चन अभी तक तेरह क्वेश्चन पूछा जा चुका है सिक्सटी सिक्स सिक्सटी सेवन से मिला करके। Population, demography, dividend, skill development, unemployment से आठ क्वेश्चन अभी तक पूछा जा चुका है। एग्रीकल्चर से, एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी नोट्स पे लगभग नौ क्वेश्चन पूछे हैं। पॉवर्टी से अभी तक का लगभग पांच क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। इंडस्ट्री की बात कर ले तो छह क्वेश्चन पूछा गया है। ज्योग्राफी से अभी तक दो, बेसिक ज्योग्राफी जो होता है उससे दो क्वेश्चन ही पूछा गया है अभी तक। सेक्शन थ्री में चले जाए हम लोग साइंस एंड टेक में, इसी तरीके से कन्वेंशनल एंड नॉन कन्वेंशनल एनर्जी से नौ क्वेश्चन अभी तक पूछा जा चुका है। Use of tech to save natural resources, ये आठ क्वेश्चन पूछा जा चुका है अभी तक। स्पेस से छह क्वेश्चन, हेल्थ एंड बायोटेक से सात क्वेश्चन, डिफेंस इंडस्ट्रीज से आपको लगभग आत्मनिर्भर भारत पे ज़्यादा डिपेंडेंसी बढ़ रहा है, ठीक है ना, made in India, make in India, तो यहाँ से तीन क्वेश्चन अभी तक पूछा गया है। डिजास्टर मैनेजमेंट में दो क्वेश्चन पूछा गया है, लेकिन डिजास्टर मैनेजमेंट सिर्फ डिजास्टर मैनेजमेंट से नहीं, साइंस एंड टेक को यूज करके चीज़ों को पूछा गया है, ठीक है ना। इसी तरीके से वेस्ट मैनेजमेंट पे तीन क्वेश्चन अभी तक पूछा गया है साइंस एंड टेक वाले पोर्शन में। और भी बहुत सारा चीज़ होता है जो कि जो कि बिहार से रिलेटेड हुआ, जैसे एन एफ एच एस हो गया, नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे हो गया, अग्निपथ स्कीम हो गया, ई डब्ल्यू एस कॉन्ट्रोवर्सी हो गया, ठीक है, कैसे ई डब्ल्यू एस जो है वो इकोनॉमिकल बेस्ड है, कैसे सोशल बेस्ड रिजर्वेशन को क्यों एक तरीके से अगर ई डब्ल्यू एस को इकोनॉमिकल बेस्ड दिया गया तो reservation was not on the economy basis, it was on social aspect and social social base, then why it has been given to economical basis, there are some debate on that. तो आप उस पर भी चीज़ों को देख सकते हो। फाइव जी टेक्नोलॉजी बहुत आया, नैनो टेक्नोलॉजी हो गया, कास्ट बेस्ड सेंसस हो गया, फिर अभी कुछ दिन पहले ही चल रहा है एक ना चैट जीपीटी चल रहा है, तो आप वो भी देख सकते हो, रिसेंट हो गया। फिर मेटा डाटा आया एक नया, वो हो गया। फिर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो गया, जल जीवन हरियाली पे सात निश्चय वन एंड टू पे बात कर सकते हैं, क्वेश्चन फ्रेम हो सकता है। रिवर इंटरलिंकिंग पे जैसे कोसी मेची जो लिंक हो रहा है उस पर हो सकता है। Jammu and Kashmir delimitation commission उस पर हो सकता है। I R में look east policy, basics, NAM, neighbouring first, extended neighbourhood, change in foreign policy, C D S के बारे में जो नई नई पोस्ट बनी है, N E P national education programme के बारे में, corona virus, I two U two, Quad, Indian India Australia, COP छब्बीस, AUKUS, S C O, India U A E, Pak China, NATO, BRICS, G twenty, U N S C, G seven, BRICS, ये सब मैंने ऑलरेडी आपको बताया। तो आप समझ सकते हो कि लगभग आपको इतने क्वेश्चंस बनेंगे। ये सिर्फ इंट्रोडक्शन वीडियो है, इसमें कुछ मैं बताया नहीं हूँ आपको। मैं आपको डेली वाइज शेड्यूल मेंटेन करके दूंगा, एक एक टॉपिक से निकाल करके आपको वो करना होगा। आप करोगे मेरे साथ, मुझे भी करना है सिक्सटी एट मेंस की preparation, that's why मैं इनको इंक्लूड कर रहा हूँ, ठीक है ना। और ऑप्शनल की बात नहीं है, एसे को भी हम लोग धीरे धीरे करके डाल देंगे। एक ऑलरेडी हमारी शेड्यूल चल रही है, एक्सटेंडेड शेड्यूल है, उसमें N C E R T, और फिर लक्ष्मीकांत, स्पेक्ट्रम, अभी स्पेक्ट्रम लगभग खत्म होने पे है, तो हम लोग उसको डेली इनकलकेट करके डाल रहे हैं, आप उसको फॉलो कर सकते हो। साथ में बीपीएससी के एस्पिरेंट हो तो इसको तो जरूर फॉलो करो। आप अगर 68 दे रहे हो, 69 दे रहे हो, दोनों हो, आप किसी भी पोजीशन पे हो या 70 देने वाले हो, आपको मेंस की preparation पहले करके रखनी है, तो ये टॉपिक्स आपको बहुत हेल्प करेगी, ठीक है। अगर आप नए हो तो मेरे चैनल पर जुड़ जाओ। अगर आपको लगता है कि मैं हेल्प कर सकता हूँ तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल IAS Simplified पर जुड़ो, मैं उस पर आपको कंटेंट इस तरीके के देते रहूँगा। एक्सपीरियंस है मेरे पास इन चीज़ों की, तो मैं आपको हेल्प कर सकता हूँ, ठीक है। Thank you.